Hi guys, welcome to be banker. स्वागत है आपका आज की क्लास में, आज की वीडियो में। मैं हूं प्रीति मैम और आज मैं लेकर के आ गई हूं आपके लिए एक और नई ज़बरदस्त वीडियो। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं आज की वीडियो, जान लेते हैं क्या पढ़ने वाले हैं। तो आज पढ़ने वाले हैं इंपॉर्टेंट वर्ड्स, यानी कि महत्वपूर्ण शब्द। ये वो महत्वपूर्ण शब्द की कैटेगरी है जिनके बिना अंग्रेजी नहीं बोली जा सकती। जी हाँ, सो वीडियो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, तो लाइक और शेयर तो पहले ही कर दीजिए और बने रहिएगा वीडियो के एंड तक ताकि आपसे कोई भी मिस ना हो। मैं बताऊंगी आपको सारे शब्द, उनका उच्चारण, उनका इस्तेमाल, उनका मीनिंग, सब कुछ, सब कुछ होगा इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करें आज के वीडियो। उसके पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब। चैनल सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकॉन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि जब भी कोई नई क्लास आए सबसे पहले भाई आपको पता लग जाए। आप सीधे सीधे हमसे जुड़ सकते हैं इस व्हाट्सएप नंबर के जरिए हमारी बुक्स, हमारी ई बुक्स, हमारी पेड कोर्सेज के बारे में जानने के लिए। साथ ही साथ ये क्लास और इसके ऐसे ढेर सारी क्लास डायरेक्टली अपने मोबाइल तक पाने के लिए। अब कैसे होगा, व्हाट्सएप करिए, पता कर लीजिए। आप कर सकते हैं हमें सारी की सारी सोशल मीडिया साइट्स पर फॉलो। तो चलिए शुरू करें आज की वीडियो। सबसे पहला शब्द है और, OR, और। और का मतलब क्या होता है? और का मतलब होता है या। और का क्या मतलब होता है? या। इस्तेमाल देखिए, मोबाइल और कंप्यूटर, मोबाइल या कंप्यूटर, मोबाइल और कंप्यूटर, मोबाइल या कंप्यूटर। क्लियर है? बाई, बाई का मतलब होता है द्वारा। बाई का क्या मतलब होता है? द्वारा। गो बाय ट्रेन, ट्रेन से जाओ या ट्रेन द्वारा जाओ। तो अब जो द्वारा शब्द है ना, वो बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हम लोग नहीं करते हैं बोलचाल में। जब आम बोलचाल करते हैं तो द्वारा का इस्तेमाल नहीं करते। तो ट्रेन से जाओ में जो है ये द्वारा शब्द जो है वो छुपा हुआ है। आपकी मर्जी, आप दोनों में से कोई भी लाइन इस्तेमाल कर सकते हैं, बट ट्रेन से जाओ या go by train is fine, आप इन दोनों में से कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। वन, वन का मतलब होता है एक। वन का क्या मतलब होता है? एक। I need one cup of tea, मुझे एक कप चाय चाहिए। I need one cup of tea, मुझे एक कप चाय चाहिए। हैड, हैड का मतलब होता है पास था। हैड का क्या मतलब होता है? पास था। स्पेसिफिकली हैड के यूजेज पे ऑलरेडी चैनल पे एक वीडियो अवेलेबल है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जरूर जाकर के देखिए। हैड के सारे के सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएंगे। इस्तेमाल देखिए, they had a car, उनके पास एक कार थी। They had a car, उनके पास एक कार थी। चलिए बढ़ते हैं आगे। Not, not का मतलब होता है नहीं। नॉट का मतलब होता है नहीं। इस्तेमाल देखिए, I do not like coffee, मुझे कॉफ़ी पसंद नहीं है। I do not like coffee, मुझे कॉफ़ी पसंद नहीं है। बट, बट का मतलब होता है लेकिन। बट का क्या मतलब होता है? लेकिन। बट we will study, लेकिन हम अध्ययन करेंगे। बट we will study, लेकिन हम अध्ययन करेंगे। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं आगे। What, what का मतलब होता है क्या। व्हाट का क्या मतलब होता है? क्या। What is your problem, आपकी समस्या क्या है? What is your problem, problem का मतलब क्या होता है? समस्या। What is your problem, आपकी समस्या क्या है?
अगला है ऑल। ऑल का मतलब होता है सब या सभी। ऑल का क्या मतलब होता है? सब या सभी। All the lights went out, सारी बत्तियां जल गई। All the lights went out. देखिए वेंट आउट जो है वो एक तरीके से फ्रेज है जिसका मतलब होता है जल जाना, है ना, ब्लो अप कर जाना। So all the lights went out, सारी बत्तियां जल गई। वर यानी कि थे। वर का मतलब क्या होता है? थे। इस्तेमाल देखिए, दे वर प्लेइंग, वो खेल रहे थे। दे वर प्लेइंग, वो खेल रहे थे। When, when का मतलब होता है कब। वेन का मतलब होता है कब। When will you study, तुम कब पढ़ोगे। When will you study, तुम कब पढ़ोगे। वी, वी का मतलब होता है हम या हम लोग। वी का क्या मतलब होता है? हम या हम लोग। इस्तेमाल देखिए, we are studying, हम अध्ययन कर रहे हैं या हम पढ़ाई कर रहे हैं, दोनों में से आप कुछ भी बोल सकते हैं। We are studying. There यानी कि वहाँ। देयर यानी कि वहाँ। देखिए ये THERE वाला देयर है, ठीक है। देयर का मतलब होता है वहाँ। इस्तेमाल देखिए, there is my phone, मेरा फोन वहाँ है। There is my phone, मेरा फोन वहाँ है। एक और देयर होता है, वो भी बताऊंगी, बने रहिए वीडियो में। Can, can का मतलब होता है सकता हूँ, सकती है, सकते हैं या सकती है। कैन का मतलब क्या होता है? सकता हूँ, सकते हैं या सकती है। You can speak English, आप अंग्रेजी बोल सकते हैं। डेफिनेटली ये वीडियो आप देख रहे हैं मतलब आपको इच्छा है तो आप अंग्रेजी बोल सकते हैं। You can speak English. An, an का मतलब होता है एक। एन का मतलब होता है एक, लेकिन फर्क देखिए क्या है। एन जो है हमेशा वॉवेल्स के लिए यूज होता है। A E I O U, ये पांचों जो है वो क्या है? वॉवेल्स हैं। इन्हीं के साथ जो है वो एन इस्तेमाल होगा। कैसे, चलिए देखें। I ate an apple, मैंने एक सेब खाया। I ate an apple, मैंने एक सेब खाया। Your, your का मतलब होता है तुम्हारा या आपका, दोनों ही जगहों पे आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। योर का मतलब क्या होता है? तुम्हारा या आपका। What is your name, आपका नाम क्या है या तुम्हारा नाम क्या है। आपका नाम क्या है या तुम्हारा नाम क्या है। What is your name. Which, which का मतलब होता है कौन सा। विच का मतलब क्या होता है? कौन सा। चलिए इस्तेमाल देखिए। Which is your bag, आपका बैग कौन सा है। Which is your bag, आपका बैग कौन सा है। There, there मतलब उनका। देखिए ये देयर में क्या है, ये IR वाला देयर है, ठीक है। आप इसको ऐसे याद रख सकते हैं, ER वाला देयर और IR वाला देयर। तो ये IR वाला देयर है जिसका मतलब होता है उनका। It is their house, यह उनका घर है। It is their house, यह उनका घर है। चलिए बढ़ते हैं आगे। सेड यानी कि कहा या बोला। क्या हुआ? सेड का मतलब कहा या बोला। They said to us, उन्होंने हमसे कहा। They said to us, उन्होंने हमसे कहा।
If, if का मतलब होता है यदि या अगर। इफ का मतलब क्या होता है? यदि या अगर। इस्तेमाल देखिए, use an umbrella if it rains, अगर बारिश हो तो छाता का इस्तेमाल करें। Use an umbrella if it rains, अगर बारिश हो तो छाता का इस्तेमाल करें। Do, do का मतलब होता है करना। डू का मतलब क्या होता है? करना। इस्तेमाल देखिए, you just do your study, तुम बस अपना पढ़ाई करो या अपना अध्ययन करो, तुम बस अपनी पढ़ाई करो। You just do your study. Will, will का मतलब होता है गा, गे, गी। शब्द के अंत में क्या मिल जाएगा आपको? गा, गे, गी। मतलब उस वाक्य में क्या होगा? उस वाक्य में होगा विल. इस्तेमाल देखिए, we will study, हम अध्ययन करेंगे। We will study, हम पढ़ाई करेंगे। His, his का मतलब होता है उसकी या उसका। हिज का मतलब क्या होता है? उसकी या उसका। This is his book, यह उसकी किताब है। This is his book, यह उसकी किताब है। चलिए बढ़ते हैं आगे। ईच, ईच का मतलब होता है प्रत्येक। ईच का मतलब क्या होता है? प्रत्येक। इस्तेमाल देखिए, मेमोराइज ईच वर्ड, प्रत्येक शब्द को याद करें। मेमोराइज ईच वर्ड, ये आपके लिए भी होमवर्क है इस वीडियो का। मेमोराइज ईच वर्ड, मेमोराइज का मतलब होता है याद करना, प्रत्येक शब्द को याद कर लें। चलिए बढ़े आगे। अबाउट, अबाउट का मतलब होता है बारे में या के बारे में। अबाउट का मतलब क्या होता है? बारे में या के बारे में। इस्तेमाल देखिए, टेल मी अबाउट योरसेल्फ, अपने बारे में बताओ। टेल मी अबाउट योरसेल्फ, अपने बारे में बताओ। हाउ यानी कि कैसा, कैसे या कैसी, इन तीनों जगह पे आप क्या इस्तेमाल करेंगे? हाउ, कैसा, कैसे, कैसी, इन तीनों जगह पे इस्तेमाल होगा how. How are you, क्या हाल है या आप कैसे हैं, इसी का होता है। ये थोड़ा इनफॉर्मल हो गया। आप कैसे हैं, how are you, या क्या हाल है, आप इसको इनफॉर्मल तरीके से बोल सकते हैं, how are you. Up, up का मतलब होता है ऊपर। अप का मतलब क्या होता है? ऊपर। इस्तेमाल देखिए, हैंड्स अप यानी कि हाथ ऊपर। पुलिस बोलती है ना हैंड्स अप, हाथ ऊपर। तो आप भी जरा सा हाथ ऊपर करिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। जी हाँ, सो ये थी आज की वीडियो। कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को ज़रा हाथ ऊपर करिए, हैंड्स अप करके थोड़ा सा लाइक कर दीजिए वीडियो को और शेयर भी कर दीजिए, क्योंकि आपको तो पता ही है कि वीडियो किसको किसको ज़रूरी है, तो उन तक तो ये वीडियो पहुंचनी ही चाहिए। सो यस गाइस, अगर आपने अभी तक हमारी स्पीक इंग्लिश इन 6.5 आवर्स यानी कि 6.5 घंटे में अंग्रेजी बोले कि फ्री स्पोकन इंग्लिश की कोर्स नहीं देखी है तो किस चीज़ का इंतजार कर रहे हैं? व्हाट्सएप करिए और फ्री कोर्स अपने फ़ोन पे मंगाइए। साथ ही साथ उसी कोर्स के ऊपर बेस्ड ई बुक की फ्री सैम्पल भी आपको प्राप्त हो सकती है। ये सारी चीज़ें कैसी होगी व्हाट्सएप पे मैसेज करके पता करिए।
और इसके साथ ही अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं हमारे premium WhatsApp spoken English course पे, इसकी इंक्वायरी आप इस नंबर पे कर सकते हैं कि भी अगली बैच कब शुरू होगी, कैसे पढ़ाई होगी, होमवर्क कैसे करना होगा, ये सारी चीज़ें आपको व्हाट्सएप पे बता दी जाएंगी। साथ ही साथ ये है बेसिक इंग्लिश ग्रामर कोर्स। अगर आपको किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करनी है तो ग्रामर सबसे पहली चीज़ होती है जो बच्चों को डराती है, पर इस कोर्स के साथ नहीं, क्योंकि इस कोर्स में आपकी ग्रामर की बेसिक्स जो हैं वो बहुत अच्छे से क्लियर कर दी जाएंगी। आप एडवांस के लिए पूरी तरीके से तैयार हो जाएंगे। इसकी इंक्वायरी भी आप इस नंबर पे कर सकते हैं। बच्चों को ग्रामर सिखाना बच्चों का खेल नहीं, लेकिन बी बैंकर के basic English grammar for kids जो कि स्पेशली डिजाइंड है छोटे बच्चों को ग्रामर सिखाने के लिए, उनको पता भी नहीं चलता, वो खेल खेल में ग्रामर सीख जाते हैं और आगे उनको लाइफ में ग्रामर में तो कभी भी दिक्कत नहीं आती। इसकी इंक्वायरी आप इस नंबर पे कर सकते हैं। साथ ही साथ ये है favourite most English grammar and writing for school. आप चाहे किसी भी क्लास में पढ़ते हो या आपके बच्चे स्कूल जाने वाले हों, वो किसी भी क्लास में पढ़ते हों, ये कोर्स बिल्कुल आपके लिए है। इसमें आपको आपके क्लास की इंग्लिश ग्रामर, साथ ही साथ राइटिंग सेक्शन, राइटिंग सेक्शन मतलब notice writing, essay writing, message writing, advertisement writing, application writing and what not, जो भी चीज़ आपके सिलेबस में है ये सारी चीज़ें कराई जाती हैं। ग्रामर भी कराया जाता है। साथ ही साथ राइटिंग सेक्शन में फुल में फुल स्कोर कैसे किए जाते हैं, जी हाँ पॉसिबल है फुल स्कोर करना, ये भी बताया जाता है। ये इसकी इंक्वायरी भी आप इस नंबर पे कर सकते हैं। और अगर आप वाकई एक सीरियस एस्पिरेंट हैं जो कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें अंग्रेजी पूछी जाती है, चाहे बैंक हो, एसएससी हो, पीएससी हो, सीटेट हो, क्लैट हो, एमबीए हो, कोई भी एग्जाम हो, तो ये कोर्स बिल्कुल आपके लिए है। इस कोर्स में आपकी अंग्रेजी की पूरी की पूरी सिलेबस कवर कराई जाती है, चाहे वो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन हो, चाहे वो vocabulary हो, चाहे वो ग्रामर हो, चाहे वो एडवांस लेवल ग्रामर हो या एडवांस लेवल के क्वेश्चंस हो, ये सारी इसमें आपको कराई जाती है। इसकी इंक्वायरी भी आप इस नंबर पर कर सकते हैं। इंक्वायरी करते वक्त ध्यान रखें, कोर्स का नाम लिख करके इंक्वायरी भेजें, इंक्वायरी के लिए मैसेज किया करें। आपको अगर आपने इंक्वायरी कर ली है आपको रिप्लाई मिलेगा, निश्चिंत रहिए। कई बार रिप्लाई मिलने में 12 से 48 घंटों का वक्त लग जाता है, तो कृपया प्रतीक्षा करें, रिप्लाई आपको ज़रूर मिलेगा। So yes guys, that's it for today. Thank you so much for watching. Be with Be Banker, empowering lives through knowledge. Thank you so much for watching. Stay tuned to Be Banker.